Hello friends, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में 22 अगस्त के एग्जाम रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उन्हें हम यहाँ सॉल्व करेंगे। So let's start. First question है, स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 के परिणाम घोषित हुए हैं, इसमें प्रथम शहर कौन है? ऑप्शंस हैं सूरत, नवी मुंबई, इंदौर या भोपाल। तो स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 के परिणामों के अनुसार इंदौर प्रथम शहर है, तो इसमें उत्तर ऑप्शन सी सही है। सरकार ने 20 अगस्त 2020 को स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 के वार्षिक सर्वेक्षण के परिणामों की घोषणा की है और इंदौर ने लगातार चौथी बार भारत के सबसे स्वच्छ शहर के रूप में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है। इस क्रम में दूसरे स्थान पर सूरत और तीसरे स्थान पर नवी मुंबई है। ये स्वच्छ सर्वेक्षण का पांचवा संस्करण है। इंदौर मध्य प्रदेश का एक शहर है जिसकी कैपिटल भोपाल है। मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर शिवराज सिंह चौहान हैं और गवर्नर आनंदीबेन पटेल हैं। आनंदीबेन पटेल उत्तर प्रदेश की भी गवर्नर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, two trillion US dollar share बाजार मूल्य के साथ सार्वजनिक रूप से पहली अमेरिकी कंपनी कौन बन गई है? ऑप्शंस हैं माइक्रोसॉफ्ट, अमेजन, गूगल या एप्पल। तो Apple two trillion US dollar share market rate के साथ सार्वजनिक रूप से पहली अमेरिकी कंपनी बन गई है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन डी एप्पल सही है। इसमें अमेजन, माइक्रोसॉफ्ट और गूगल ये तीनों ही अभी लगभग एक ट्रिलियन डॉलर या उससे अधिक की रेट की कंपनी है। एप्पल की बात करें तो एप्पल एक अमेरिकी मल्टीनेशनल टेक्नोलॉजी कंपनी है जिसका हेडक्वार्टर कैलिफोर्निया यूएस में है। एप्पल की स्थापना 1976 में हुई थी और इसके फाउंडर स्टीव जॉब्स हैं। माइक्रोसॉफ्ट की बात करें तो माइक्रोसॉफ्ट की स्थापना 1975 में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर वाशिंगटन यूनाइटेड स्टेट्स में है और इसके फाउंडर बिल गेट्स हैं और इसमें माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ एक भारतीय सत्य नडेला हैं। अमेजन, अमेजन की स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में हुई थी। इसके सीईओ और फाउंडर दोनों ही जेफ बेजोस हैं। इसका headquarter Seattle Washington United States में है। फिर बात करें गूगल की तो गूगल की स्थापना उन्नीस सौ अंठानवे में हुई थी। इसके सीईओ एक भारतीय हैं जिनका नाम है सुंदर पिचाई। इसके फाउंडर हैं लैरी पेज और इसका हेडक्वार्टर कैलिफोर्निया यूनाइटेड स्टेट्स में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैविक किसानों की संख्या में भारत किस स्थान पर है? ऑप्शंस हैं एक, दो, तीन या चार। तो भारत जैविक किसानों की संख्या में प्रथम स्थान पर है, तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए सही है। कृषि मंत्रालय के अनुसार जैविक खेती के तहत भारत जैविक क्षेत्र की संख्या में नौवें स्थान पर है और जैविक किसानों की संख्या में प्रथम स्थान पर है। भारत का सिक्किम राज्य पूरी तरह से जैविक कृषि वाला पहला राज्य है।
भारत की प्रमुख जैविक निर्यात फसलों में अलसी के बीज, तिल, सोयाबीन, चाय, औषधि युक्त पौधे, चावल और दाल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार द्वारा 2022 तक पेट्रोल में कितने प्रतिशत बायोएथेनॉल का मिश्रण करने का लक्ष्य है? ऑप्शंस हैं पाँच प्रतिशत, दस प्रतिशत, पंद्रह प्रतिशत या बीस प्रतिशत। तो भारत ने इथेनॉल सम्मिश्रण कार्यक्रम के तहत 2022 तक पेट्रोल में 10 प्रतिशत बायोएथेनॉल सम्मिश्रण करने का लक्ष्य रखा है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी 10 प्रतिशत सही है और इसी के तहत 2030 तक इसे 20 प्रतिशत तक बढ़ाने का लक्ष्य भी है। बायोएथेनॉल के मिश्रण से कार्बन उत्सर्जन पर अंकुश लगेगा और आयातित कच्चे तेल पर भारत की निर्भरता कम होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने इंदिरा रसोई योजना शुरू की है? ऑप्शंस हैं हरियाणा, राजस्थान, असम या पश्चिम बंगाल। तो राजस्थान सरकार ने राजीव गांधी की छिहत्तरवीं जयंती पर अपनी इंदिरा रसोई योजना शुरू की है। राजस्थान सरकार का लक्ष्य है कि इस योजना के तहत आठ रुपये के मामूली मूल्य पर भोजन उपलब्ध कराना है। इस योजना के तहत 213 शहरों में लगभग तीन सौ अट्ठावन रसोइयाँ बनाई जाएँगी, जिसके तहत सरकार रोजाना सुबह आठ बजे से दोपहर एक बजे तक और शाम पाँच बजे से आठ बजे तक भोजन उपलब्ध कराएगी। बात करें राजस्थान की तो राजस्थान की राजधानी जयपुर है। राजस्थान के चीफ मिनिस्टर अशोक गहलोत हैं और गवर्नर कलराज मिश्र हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेनिस दिग्गज खिलाड़ी एंजेला बक्सटन का निधन हो गया है। ये किस देश की खिलाड़ी थी? ऑप्शंस हैं यूएसए, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड या पोलैंड। तो टेनिस खिलाड़ी एंजेला बक्सटन इंग्लैंड की खिलाड़ी थी जिनका हाल ही में निधन हो गया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन सी इंग्लैंड सही है। ये टेनिस में डबल्स फॉर्मेट की खिलाड़ी थी जिन्होंने डबल्स ग्रैंड स्लैम चैंपियन दो बार जीता है। इन्होंने रोलैंड गैरोस और 1956 में विंबलडन दोनों में डबल्स फॉर्मेट में जीत हासिल की है। और बक्सटन को 2015 में black tennis hall of fame से भी सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेट की गुणवत्ता के मामले में भारत का कौन सा स्थान है? ऑप्शंस हैं तिरालीसवां, सड़सठवां, उनासीवां या पचासीवां। तो इंटरनेट की गुणवत्ता के मामले में भारत का सेवेंटी नाइन्थ रैंक है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन सी सेवेंटी नाइन्थ सही है। Digital quality of life index 2020 के अनुसार भारत ग्वाटेमाला और श्रीलंका सहित सेवेंटी नाइन्थ रैंक पर है। ये पचासी देशों पर ग्लोबली शोध किया गया है और भारत इंटरनेट पर होने वाले खर्च के मामले में विश्व में दस शीर्ष देशों में शामिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एफ एफ ए आई यानी फर्टिलाइजर्स एसोसिएशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस हैं सुशील प्रधान, किशोर रुंगता, गगन देशमुख या राजेंद्र दुबे। तो किशोर रुंगता को fertilisers association of India south region का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी सही है। ये वर्तमान में the fertilisers and chemicals Travancore limited के सीईओ और एमडी हैं। Fertilisers association of India south region में केरला, कर्नाटका, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना राज्य शामिल हैं। बात करें फर्टिलाइजर्स एसोसिएशन ऑफ इंडिया की तो ये एक नॉन ट्रेडिंग कंपनी है जो मुख्य रूप से उर्वरक निर्माताओं, वितरकों, आयातकों, उपकरण निर्माताओं के आपूर्तिकर्ताओं का प्रतिनिधित्व करती है। इसका मुख्यालय न्यू दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ड्विजिंग महोत्सव ने पाँच पुरस्कार जीते हैं, ये किस राज्य का त्यौहार है? ऑप्शंस हैं मेघालय, मिजोरम, असम या सिक्किम। तो ड्विजिंग महोत्सव असम राज्य का एक त्यौहार है जिसने पाँच पुरस्कार जीते हैं। ड्विजिंग त्यौहार असम में मनाया जाने वाला एक वार्षिक नदीय महोत्सव है। इस त्यौहार में विभिन्न रंगारंग कार्यक्रम होते हैं। इस त्यौहार को पर्यटन को प्रोत्साहित करने के लिए और प्रतिभा को बढ़ावा देने के लिए और स्थानीय उत्पाद सामानों को बढ़ावा देने के लिए आयोजित किया जाता है। इस बार ये त्यौहार 12 दिवसीय कार्यक्रम के तहत मनाया गया था, जिसमें लगभग 15 लाख पर्यटक आए थे। बात करें असम की तो असम की राजधानी दिसपुर है। असम के चीफ मिनिस्टर सर्बानंद सोनोवाल हैं और गवर्नर जगदीश मुखी हैं। लास्ट क्वेश्चन है, विश्व मच्छर दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शंस हैं 18 अगस्त, 19 अगस्त, 20 अगस्त या 21 अगस्त। तो विश्व मच्छर दिवस प्रतिवर्ष 20 अगस्त को मनाया जाता है, तो इसमें उत्तर ऑप्शन सी सही है। ये British doctor sir Ronald Ross की अठारह में की गई खोज, जिसमें इन्होंने बताया था कि मादा मच्छर द्वारा मनुष्यों के बीच में मलेरिया का संचार होता है। मच्छरों के द्वारा malaria, anopheles, dengue, yellow fever जैसे बीमारियां फैलती हैं। तो ये थे आज के important questions. So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.